हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का आपके चैनल टारगेट government naukri में स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी का मैं धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने इस चैनल पर विजिट किया। तो आज जो क्वेश्चन लेकर आया हूं ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो बार-बार कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में पूछे ही जा रहे हैं। तो इन क्वेश्चनों को आप देख लीजिए, अगर आप पहले से पढ़े हैं तो आप लोगों का रिवीजन हो जाएगा, और अगर आप नहीं पढ़े हैं तो इन क्वेश्चनों को आप याद कर लीजिए, क्योंकि किसी न किसी शिफ्ट में और कहीं ना कहीं कभी भी इन क्वेश्चनों का आपके सामने सामना हो सकता है, और कहीं ऐसा ना हो कि फिर ये क्वेश्चन आपसे छूट जाए, क्योंकि एक एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए आज के डेट पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कौन सा एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन बन जाए और कौन ना बने, एक एक नंबर एक एक पॉइंट से लोगों का सिलेक्शन रुक जाता है। तो बने रहिए लास्ट तक इस वीडियो में, आप लोगों को यहाँ से बहुत सारे अच्छे अच्छे नॉलेज मिलेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो, ठीक है। भारत में कौन सी तिथि संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? संविधान दिवस के रूप में कौन सा तिथि मनाया जाता है? तो पहला क्या दिया, 26 नवंबर, दूसरा 15 अगस्त, तीसरा 14 अप्रैल और चौथा जो दिया हुआ है 6 दिसंबर। तो इसका सही आंसर क्या है वो आप लोगों को अगर पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स पर लास्ट में टोटल जितने भी क्वेश्चन है उतने में आप कितने क्वेश्चन सही किए आप अपना रिव्यू ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो पहले का ये जो भारत में कौन सी तिथि को संविधान दिवस मनाया जाता है, इसका सही आंसर क्या है बहुत लोगों को पता होगा, तो वो होगा ए, 26 जनवरी, ठीक है। अब इसके कुछ मैं फैक्ट बता दूं आपको कि भारत में प्रतिवर्ष, ये सॉरी 26 जनवरी बोला गया, 26 नवंबर, भारत में प्रतिवर्ष 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को अंगीकृत किया गया था, मतलब इस दिन इसका प्रारूप तैयार किया गया था, जो 26 जनवरी, 26 जनवरी 1950 को इसको लागू कर दिया था, जिस दिन हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, संविधान दिवस, संविधान दिवस के रूप में 26 नवंबर को मनाया जाता है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये तैयार हुआ था और पूरी तरीके से इसको लागू कब कर दिया था, 26 जनवरी 1950 को, ठीक। और गणतंत्र दिवस इस दिन को मनाया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो देखिए आप लोगों के सामने स्क्रीन पर, भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असंगत है? मतलब इन चारों में से कौन सा ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है जो कि सही नहीं है।
तो देखिए इसमें क्या, पहला क्या दिया हुआ है, यह कानून के शासन को विधिबद्ध करता है, ये बिल्कुल सही है आपका। यह कानूनी दस्तावेज नहीं है, यह राष्ट्र के नियमों की पुस्तक है, ठीक। अब यह मौलिक राजनैतिक मूल्यों को दर्शाता है, ये चार ऑप्शन दिया है, जिसमें से पहला तो आपको बिल्कुल सही है, दूसरा जो है ये गलत हो जाएगा। यह कानूनी दस्तावेज नहीं है, ये गलत होगा क्योंकि कानूनी दस्तावेज है ये। और तीसरा सही है, यह राष्ट्र के नियमों की पुस्तक है, यह मौलिक राजनैतिक मूल्यों को दर्शाता है। अब इसके बारे में मैं कुछ बता दूं आपको कि भारतीय संविधान एक मौलिक कानूनी आलेख है जिसके अंतर्गत किसी देश की सरकार कार्य करती है, ठीक है। यह संविधान देश में विधायिका, कार्यपालिका एवं नगरपालिका की व्यवस्था तथा उनके अधिकारों को सुनिश्चित करता है, ठीक। इसलिए हमारा यहाँ पर जो है दूसरा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मतलब कि ये सही हो जाएगा, बाकी तीनों तो सही है ही, मतलब ये आंसर बी वाला होगा जो कि गलत है, ठीक है, क्योंकि असंगत पूछा है, ठीक। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? तो ये बहुत लोगों को पता होगा और बहुत लोगों को नहीं भी पता होगा, तो आज जान लीजिए अगर जिसको नहीं पता है कि संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था। तो वो कब अपनाया था? छब सॉरी बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस दिया है, बाईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस दिया है, बाईस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस दिया है और बाईस अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस दिया, सैंतालीस दिया है। तो इसमें से जो हमारा सही आंसर है वो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस है। अगर आप लोगों ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को चुना है तो वो बिल्कुल सही है, क्योंकि भारत का, भारत की जो संविधान सभा द्वारा राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप तैयार किया गया था वो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था, इस दिन इसको अपनाया गया था, ठीक है। फिर राष्ट्रीय ध्वज के बीच में जो चक्र होते हैं, जो तीलियाँ होती है चक्र में, वो कितने होते हैं? वो टोटल 24 तीलियाँ होती हैं। जो चक्र होता है ध्वज के बीच में ऐसे ऐसा ऐसा बना रहता है, ये टोटल कितने तीलियाँ होती हैं? ये होती हैं 24, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। संविधान, संविधान के अनुसार तिरंगे की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात कितना होना चाहिए? तो आप लोगों को बहुत अच्छे से इसका आंसर पता होगा। तो इसमें आंसर में क्या क्या दिया? पहला दिया तीन अनुपाते दो, तीन अनुपाते एक, दो अनुपाते एक, चार अनुपाते तीन। तो हमारा जो तिरंगा रहता है वो इस तरीके का कुछ रहता है, ठीक है, ये इस तरीके का कुछ रहता है। ठीक, ऊपर में केसरिया, फिर सफ़ेद, फिर हरा। तो ये जो तीन रहता है, ये इसकी लंबाई होती है, मतलब अनुपात में बताएं तो ये अनुपात तीन होता है, ये दो, मतलब हमारा आंसर जो है वो ए हो जाएगा। ठीक, अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में दे, देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, भारत के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है। ठीक है, तो भारत के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है ये बहुत सारे लोगों को पता है। तो इसमें ऑप्शन क्या क्या दिया, रविन्द्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी, पिडिमारी वेंकट और फिर उसके बाद पिंगली वेंकैया। ठीक है, तो इसमें से हमारा जो सही आंसर है वो क्या है, वो है रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर जो हैं वो मूल रूप से बांग्ला में रचित और संगीतबद्ध जनगणमन भारत का राष्ट्रगान है। इसके हिंदी संस्करण को संविधान सभा के द्वारा भारत के राष्ट्रगान के रूप में चौबीस चौबीस जनवरी उन्नीस सौ जनवरी उन्नीस सौ पचास को अपनाया था। ठीक, और उसके बाद ये जो बंकिम चंद्र चटर्जी हैं, ये कौन, ये जो हमारा वंदे मातरम है राष्ट्रगीत, उसके रचयिता। ठीक है, तो बंकिम चंद्र चंद्र चटर्जी जो है वंदे मातरम के रचयिता। ठीक है, जो राष्ट्रगीत है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, देखिए भारत एक गणराज्य है, गणतंत्र राज्य है। ठीक है, मतलब गणतंत्र है। भारत एक गणतंत्र है। गणतंत्र का मतलब क्या होता है आप लोगों को पता है क्या? तो देखिए इसमें क्या क्या दिया हुआ है, भारत एक गणतंत्र है। गणतंत्र का मतलब क्या है, शासक राजा या रानी होती है, शासक राजा या रानी का सीधा वंशज होता है। राज्य का प्रमुख उसके लोगों द्वारा परोक्ष रूप से चुना जाता है। वह दिन जब भारत स्वतंत्र हुआ। तो इसका सही ऑप्शन जो होता है राज्य का सी, राज्य का प्रमुख उसके लोगों द्वारा परोक्ष रूप से चुना जाता है। ठीक, क्योंकि शासक राजा या रानी हो ये नहीं होता इसमें गणतंत्र में। शासक राजा या रानी का सीधा वंशज हो ये भी नहीं होता। और वह दिन जब भारत स्वतंत्र हुआ था, ऐसा भी कुछ नहीं। तो हमारा ऑप्शन जो है सी, ये सही हो जाएगा। इसके कुछ फैक्ट, भारत एक गणतंत्र है, इसका तात्पर्य है कि भारत का राष्ट्र राष्ट्राध्यक्ष जो होता है निर्वाचित होगा, ना कि वंशानुगत होगा। ठीक है, अतः भारतीय गणतंत्र का प्रमुख या राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्रपति होता है। तो हमारे जो गणतंत्र का प्रमुख कौन होता है, वो राष्ट्र अध्यक्ष जो होता है वो कौन होता है, राष्ट्रपति, जिसका चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से करते हैं।
अप्रत्यक्ष प्रणाली से होता है किसका? राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष प्रणाली से होता है, ठीक है। अब उसका नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? विश्व के प्रजातंत्रवादी देशों में किस देश का संविधान सर्वाधिक लंबा और बहुत विस्तृत है? तो इसमें ऑप्शन क्या दिया हुआ है? सबसे लंबा संविधान विश्व के प्रजातंत्रवादी देशों में किस देश का संविधान सब सर्वाधिक लंबा और बहुत विस्तृत है? संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्रिटेन, दक्षिण अफ्रीका और भारत। तो हमारे भारत का जो है वो संविधान जो है सबसे लंबा और बहुत विस्तृत है, ठीक है। और इसके बारे में बता दूं कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। इसमें 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 12 अनुसूची हैं, अनुसूचियां हैं, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान प्रथम पूर्ण लिखित संविधान है। मतलब कि जो संयुक्त राज्य अमेरिका है, यूएसए, उसका संविधान जो है प्रथम पूर्ण लिखित संविधान है, मतलब सबसे पहला लिखित संविधान वहीं का है। वह विश्व का सबसे छोटा संविधान भी है, यूएसए का सबसे छोटा है, ठीक है, सबसे छोटा संविधान लिखित संविधान है, जिसमें मात्र सात अनुच्छेद हैं, केवल सात अनुच्छेद जो हैं वो शामिल हैं, बस केवल इतना ही है, ठीक है। तो सबसे लंबा और बहुत विस्तृत किसका है? भारत का। और सबसे छोटा किसका है? यूएसए का। और सबसे पहला लिखित संविधान, सबसे पहला लिखित संविधान किसका है? वो है यूएसए का, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूलभूत अधिकारों में से ज़्यादातर हमारे संविधान के डैश से डैश अनुच्छेद में शामिल किए गए हैं। तो हमारा जो मूलभूत अधिकार है, ठीक है, हमारा जो मूलभूत अधिकार है वो कितने से कितने अनुच्छेद के बीच में शामिल है? पहला दिया एक से दस, दूसरा बारह से पैंतीस, छत्तीस से इक्यावन और एक सौ बारह से पैंतीस। तो इसका सही जवाब जो है वो क्या है? बारह से पैंतीस। भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस, यहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा बारह और यहाँ हो जाएगा पैंतीस, ठीक। पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। किसका? मौलिक अधिकार का, मौलिक अधिकार का वर्णन है, ठीक है। वर्तमान में कुल छह मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं, छह मौलिक अधिकार प्रदान है हमको, ठीक है, जिसमें बहुत सारे हैं, स्वतंत्रता का, समानता का, ये सारी चीज़ें जो हैं ये छह मौलिक अधिकार हमारे हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, शिक्षा का अधिकार कब एक मौलिक अधिकार बना? ये शिक्षा का अधिकार जो होता है ये बहुत बड़ा अधिकार है जो लोगों को मिला है बहुत दिनों बाद, लेकिन तो ये एक मौलिक अधिकार है, ठीक है। लेकिन ये कब हमारे संविधान में जोड़ा गया कि शिक्षा एक मौलिक अधिकार है? ये जुड़ा है कब? अप्रैल 2008 दिया, अप्रैल 2004, अप्रैल 2012 और अप्रैल 2010। तो ये यूपीए का सरकार जब था, यूपीए का कार्यकाल था, तब ही ये हमारे संविधान में जुड़ा है, ठीक है। तो ये कब जुड़ा है? अप्रैल 2010 में। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? अप्रैल 2010। संविधान छियासी छियासी छियासीवां संशोधन जब हुआ है, संशोधन, तो वो इसी के लिए हुआ था। शिक्षा का अधिकार हमारे संविधान में शामिल किया गया था। तो ये छियासी संशोधन जब हुआ था 2000 अधिनियम 2002 के द्वारा, हाँ ठीक है, संविधान के भाग तीन, भाग तीन में नया अनुच्छेद, अनुच्छेद 21 का, 21 का जोड़ा गया था, ठीक, 21 का, जो कि अभी मैं बताया मौलिक अधिकार कितना, 12 से 35, ठीक है। तो एक इक्कीस का जो है ये इसमें जोड़ा गया था, जिसके अनुसार राज्य 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का की व्यवस्था किया था। 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बालकों को, बालकों बालिकाओं को, सभी को निःशुल्क शिक्षा का व्यवस्था किया गया। इस अनुक्रम में शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 संसद द्वारा पारित किया गया था, जो अप्रैल एक अप्रैल, ठीक है, एक अप्रैल 2010 को लागू किया गया। तो ये बहुत ही बड़ा अधिकार मिला सभी बच्चों को, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 25 जुलाई 2012 को श्री प्रणब मुखर्जी ने भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया था? तो ये पहला क्या दिया, चौदह, फिर तेरह, फिर ग्यारह, फिर बारह। तो आप लोगों को पता होगा, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दीजिएगा। तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर जो है वो तेरहवां, ठीक है। तो हमारे जो प्रणब मुखर्जी जो राष्ट्रपति बने थे वो कौन से थे? तेरहवें नंबर के, जो 2012 से लेकर 2017 तक थे, ठीक है। और 2017 में अभी चौदहवें नंबर के, चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति कौन है? तो वो है रामनाथ कोविंद।
रामनाथ कोविंद, ठीक है, ये चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं हमारे, जो अभी जिनका कार्यकाल चल ही रहा है। तो प्र, तो पच्चीस सॉरी पच्चीस जुलाई से दो पच्चीस जुलाई 2012 से सत्रह तक ये हमारे राष्ट्रपति थे और अभी रामनाथ कोविंद है। और उपराष्ट्रपति कौन है? उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति कौन है? ये आप लोगों आप लोग कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर दीजिए कि अभी उपराष्ट्रपति कौन है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट और आज का आखिरी क्वेश्चन है ये, निम्नलिखित में से कौन से विकल्प में भारत के उपराष्ट्रपति बनने हेतु अर्हता नहीं है? मतलब हमारे देश के उपराष्ट्रपति बनने के लिए कौन-कौन से उनमें क्वालिटी गुण होने चाहिए, कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए। तो सबसे पहला दिया है भारत का नागरिक होना, ये तो कंपलसरी है, ठीक है। पैंतीस साल की आयु से अधिक होना, ये भी कंपलसरी है। अब उसके बाद फिर उसके बाद क्या बोला, लोकसभा की सदस्यता का धारक और राज्यसभा की सदस्यता का धारक। तो आप लोगों को बता दूं कि लोकसभा की सदस्यता का धारक होना जरूरी नहीं है, मतलब ऑप्शन सी ये नहीं होना चाहिए, राज्यसभा के सदस्य का धारक ही होना चाहिए, ठीक। तो वैसे बता दें कि जो राज्यसभा, ये पहला नंबर, भारत का नागरिक हो, पैंतीस वर्ष की आयु हो, राज्यसभा का मेंबर हो, ये सारी चीज़ें एक उपराष्ट्रपति के लिए होना जरूरी है। तो अब इसके बाद आप लोग एक चीज़ और बता दीजिए कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे, उनका नाम आप लोगों को पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए कौन फर्स्ट उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति कौन थे, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दीजिए, ठीक है। और राज्यसभा की सदस्यता की अवधि क्या है? राज्यसभा राज्यसभा की सदस्यता मतलब ये जो सदस्य होते हैं राज्यसभा के, वो कितने साल के लिए होते हैं, इसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स पर जरूर दीजिए, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन देखिए, ग्यारह क्वेश्चन जरूर थे, लेकिन इन क्वेश्चनों के साथ आपके बहुत सारे डाउट भी क्लियर हुए। ग्यारह से कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन इन ग्यारह में से निकल के निकले निकले जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है क्वेश्चन। ये सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को मिल गए। तो चलिए फिर ऐसे ही क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और भी कोई नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो अगर आप लोगों को बिल्कुल थोड़ा भी अच्छा लगा, इससे से बहुत सारी चीज़ें जो बताई गई, आप लोगों को थोड़ा भी नॉलेज मिला, तो आप एक थम्स अप, एक लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा और जो जो क्वेश्चन मैंने पूछा उनका आंसर कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।